Hey everyone, welcome back to Deepa Ke vyanjan channel. आज मैं बनाने वाली हूँ सेम आलू टमाटर और गोभी की सब्ज़ी। सीज़न ख़त्म होने वाला है और गर्मी शुरू होने वाली है तो अच्छे अच्छे सेम मिलने लगे हैं। सबसे पहले कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। गोभी को डाल दिया भुनने के लिए। बीच बीच में गोभी को चेक कर लेंगे। अब इसे भूनते समय नमक डाल दें, मिला दें सबको अच्छी तरह से। सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे मसाला पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, वन एंड हाफ चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। पानी डाल दें और इन मसालों का पेस्ट बनाकर साइड में रख दें। तीखे के अनुसार इसमें मिर्ची डाल दें। मैं यहाँ पे कट करके मिर्ची डाल रही हूँ, आप चाहें तो पीसे हुए मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं। इधर दो टमाटर को मैंने ड्राई रोस्ट करके निकाल लिया है। जैसे चटनी बनाने के लिए हम रोस्ट करते हैं टमाटर को, सेम उसी तरह से इसे रोस्ट कर लेना है। गोभी को भूनकर अलग बर्तन में निकाल लें। अब सेम ऑयल में मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच Meethi dana और आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें डाला है जीरा। मेथी जीरे के साथ एक सूखी लाल मिर्च डाल दे, साथ में डाल दे एक चुटकी हींग। हींग से टेस्ट और डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। अब इसे अच्छी तरह से भून लेना है। भुन जाने के बाद इसमें डाल देंगे आलू और सेम। आलू सेम को डालकर लो मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से इसे भून लेना है। इधर अब टमाटर को आप रफली चॉप कर ले। ऐसे टमाटर कुक करके जब बनाएंगे सब्जी, उसका टेस्ट ही काफ़ी अलग होता है। आप चाहे तो दाल भी या कोई पनीर की सब्जी हो, किसी भी सब्जी में इस तरह से टमाटर को भूनकर ऐड करें, उसका टेस्ट बिल्कुल अलग होगा और काफ़ी अच्छा बनता है। इधर बीच-बीच में मैंने सेम आलू को भी ढक्कन हटाकर एक बार चला लिया है, जिससे सेम और आलू जले ना और अच्छी तरह से भुन जाए। अब इसमें नमक डाल दें स्वाद अनुसार। ध्यान रखें गोभी को भी भूनते समय हमने नमक डाला है, तो नमक आप अपने अंदाज से डालें। सबको अच्छी तरह से भून लेने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे मसालों का पेस्ट। थोड़ा सा पानी डाल दें और साथ में डाल दें चॉप किया हुआ टमाटर। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। मसालों को अच्छी तरह से सब्जी के साथ मिक्स करें और इसे थोड़ी देर के लिए कवर लगाकर भून लें। मसालों को सब्जी के साथ भुनने में आपको आठ से दस मिनट लग सकते हैं। लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से भून लें। जैसे मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे, अब हम इसमें पानी डालेंगे। जितना पानी आपको gravy के लिए रखनी हो उस अंदाज से आप पानी इसमें ऐड कर दें। आप इस सब्जी को बिना gravy के भी बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए गोभी। गोभी को डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लें और ढक्कन लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पर पूरी तरह से कुक होने तक वेट करें।
बीच बीच में सब्जी को चेक कर ले, ये सब्जी बनकर बिल्कुल तरह से तैयार है। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसे रोटी के साथ, चावल के साथ या फिर पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बिल्कुल Healthy recipe है। इसमें बहुत कम तेल और मसालों का यूज़ हुआ है और इसमें जो रोस्टेड टमाटर का यूज़ हुआ है, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।